रोशनी में छुपे रंग, हवा में छुपी खुशबू कोई पकड़ सकता है क्या? नामुमकिन लगता है ना, लेकिन इतिहास वही बनाता है जो नामुमकिन को मुमकिन करते हैं। मुझे यकीन है कि आज कुछ स्टार्टअप्स यही करेंगे, अपने इरादों की उड़ान के लिए हॉर्स पावर का फ्यूल भरेंगे। So let's fly with them and let's see how their dreams turn into a reality. Horses Stable, Jo Jeeta Wahi Sikander, भारत का सबसे बड़ा reality funding show.
Hello everyone, I am Misha Bajwa Chaudhary and we welcome you all to Bada Business Presents Horses Stable, Jo Jeeta Wahi Sikander. Please welcome motivational speaker, business guru और हमारे Horses Stable के अपने startup guru Doctor Vivek Bindra, founder and CEO Bada Business. Doctor Bindra, स्वागत है आपका। इसी के साथ सीधा रुख करते हैं हमारे startup का।
मेरे को लग रहा है हम Horses Stable में आए हैं कि Donkey Stable में आ गए हैं।
डाइवर्सिटी भी अच्छा है ना, पांच घोड़ों में एक गधा भी आ गया।
मुझे तो ये मालूम है कि नंदिनी को बिल्कुल घबराहट नहीं, नंदिनी वीगन है, वो गधे का दूध नहीं पी सकती।
No animal products.
Startup को बुला ही लेते हैं so that she can explain what is she bringing to the table. Please welcome Pooja Kaul.
Hi everyone, my name is Pooja Kaul और मैं फाउंडर हूँ Organiko ब्यूटीफाइंग लाइफ की। 2017 में एक कॉलेज प्रोजेक्ट के दौरान इस बहुत ही यूनिक से वेंचर को मैंने जन्म दिया। इसका नाम Organiko है एंड हम लोग गधी के दूध से Beauty Products बनाते हैं। And I am hundred percent sure कि यहाँ पे जितने लोग हैं आप लोग थोड़ा शॉक्ड हो गए होंगे, why donkey milk exactly. We talk about dog, you know, lion, tiger सबके बारे में, पर कोई भी इंसान अपनी कंट्री में गधी और गधे के बारे में बात नहीं करता है। तो मैंने सोचा था क्यों ना उसके बारे में बात किया जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं लोग, जब मैं बहुत ही एवरेज स्टूडेंट हुआ करती थी, मुझे कंसीडर करते थे अच्छा ये गधी है, ये क्या करेगी। तो उसी गधी को मैंने एक startup में बनाया था, कन्वर्ट किया था। एंड Donkey का पॉपुलेशन भी डिक्रीज हो रहा है। This is one of the untapped resource जो हम लोगों ने टैप किया है इंडिया के अंदर और उसको कन्वर्ट किया है वैल्यू ऐड करके, जो Beauty Products में हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं। सो Donkey मिल्क की खासियत ये होती है, donkey milk natural anti ageing component के लिए जाना जाता है। नेचुरली प्रेजेंट उसमें रेटिनॉल होता है, जो कि आजकल महिलाओं में बहुत ही ज़्यादा फेमस भी है उस चीज़ को लेके। एंड साथ ही साथ Donkey milk rich न्यूट्रिशन विटामिन में भरपूर होता है, जो कि इन विंकल्स, पिगमेंटेशन, हाइपर पिगमेंटेशन जैसे बीमारियों को और स्किन रिलेटेड इश्यूज को भी ख़त्म करता है। एंड ये भी जान के आप लोगों को थोड़ी आश्चर्यचकित होंगे कि Donkey मिल्क का एक लीटर का कॉस्ट अपनी कंट्री में दो हज़ार रुपये लीटर है। एंड uh, अभी कॉस्ट जंप होकर के सेवन थाउजेंड भी स्टार्ट हो गया। एंड Organiko एक बहुत ही unique combination of ancient Egyptian beauty secret और Indian Ayurveda से मिलके बना है। When I say that ancient Egyptian beauty secret, मेरा मतलब ये था कि एक कहानी भी इसके साथ जुड़ी हुई है। एक रानी हुआ करती थी क्लियोपेट्रा, आप लोगों ने सुना होगा। एंड क्लियोपेट्रा के खूबसूरती का राज जो बताया जाता है, वो दुनिया की विश्व की सबसे सुंदर रानी थी और उसकी खूबसूरती का राज जो था वो गधी का दूध था। उसी थ्योरी के बेसिस पे ये Donkey मिल्क आगे आया है। एंशिएंट बुक्स में भी Donkey मिल्क को beauty ट्रीटमेंट के तौर पे मेंशन किया गया है। And Korea, European countries, France में, इस कंट्री में Donkey मिल्क ऑलरेडी फेमस है, लग्जरी सेगमेंट में आता है स्किन केयर। एक सोप का दाम जो वहाँ पे तीन हज़ार रुपये आता है, एक साबुन का दाम Donkey मिल्क से बना हुआ। उसी साबुन को मैंने इंडिया में लॉन्च किया है with our luxury segment of donkey milk soap, जो कि you know charcoal, liquorice, cinnamon, जो अपने किचन इंग्रेडिएंट्स को हम लोग यूज़ करते हैं, जो नानी माँ के नुस्खे हुआ करते थे, जो बचपन में मम्मी और दादियाँ कहती थी हमें कि आप लगाइए, आपकी स्किन को अच्छा फ़ायदेमंद मिलेगा, उसी को मिक्स करके मैंने Donkey मिल्क के साथ अपना जो स्टार इंग्रेडिएंट है उसके साथ Organiko को प्रोडक्ट्स को डेवलप किया है। साथ ही साथ जो पांचों प्रोडक्ट है ऑलरेडी हमारा मार्केट में है, we are selling through our own website that is Organiko dot I N and Flipkart, Amazon, e commerce, Meesho, L B B, other website, e commerce platform से हम लोग नो लाइक कस्टमर्स को एक्वायर कर रहे हैं। Currently we have around three to five thousand customer base जो हमारे साथ है, सिक्सटी परसेंट का रिटेंशन है हमारे पास। साथ ही साथ अगर मैं नो लाइक रेवेन्यू की बात करूं तो 2018 में, uh, 2019 में I started generating the revenue, तो सिक्स लाख का मैंने रेवेन्यू जनरेट किया था। एंड पेंडेमिक के होते हुए भी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में टेन लाख का रेवेन्यू जनरेट किया है। ब्रांड uh, जो कॉस्ट है हमारा वो फोर नाइन्टी नाइन से स्टार्ट होता है लग्जरी सोप्स का। एंड uh, हम लोग जो है 25 years to 55 years working class women को टारगेट कर रहे हैं, एक बहुत ही नीश मार्केट को लग्जरी सेगमेंट के अंदर उनको। एंड फ्यूचर में हम लोग मेन सेगमेंट भी लॉन्च करने की सोच रहे हैं। साथ ही साथ ये पांच प्रोडक्ट जो हैं हमारे, charcoal natural ingredient soap, charcoal soap, liquorice, cinnamon soap, ये ऑलरेडी मार्केट में है। And we are coming up with a different product also. हम लोग टोटल सात प्रोडक्ट अभी मार्केट में लॉन्च करने वाले हैं, जिसमें कि anti-aging क्रीम होगा, मास्क है, जिसमें स्किन ब्राइटनिंग फेस वॉश है, सिरम है, जो एक पूरा प्रॉपर स्किन केयर का range based on donkey's milk हम कंट्री के अंदर लॉन्च करेंगे। Total 37 products lined up है। We have our own internal team जो आर एन डी में हमारे साथ सपोर्ट करती हैं। सोप uh, का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हम लोगों के पास है। We have the small studio जो हम लोगों ने दिल्ली में स्टैब्लिश किया है, जहाँ पे we manufacture soap. And currently other products को we are doing the third party manufacturing. Community impact की बात करें तो currently we have 20 women associated with us and the 47 families जिनको हम लोग इम्पैक्ट कर रहे हैं, प्लस 150 Donkey ओनर्स। एंड साथ ही साथ अगर नो Donkey मिल्क की ट्रेंडिंग की बात करें, क्लियोपेट्रा की ब्यूटी सीक्रेट की बात करें जो कि गधी का दूध है, वो गधी के दूध ने भारत में ही नहीं साथ ही साथ पाकिस्तान और चाइना में भी हड़कंप मचा दिया है Organiko के आने के बाद। अगर आप लास्ट जब मैं 2016 में रिसर्च कर रही थी तो एक सिंगल आर्टिकल नहीं था जो Donkey मिल्क को इंडिया पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ। अगर अभी आप सर्च करेंगे तो हज़ारों आर्टिकल्स मौजूद हैं जो इंटरनेट पे गधी के प्राइस, गधी के बेनिफिट और उनके दूध के बारे में बात कर रहा है। एक मार्केट क्रिएट कर दिया है। स्टार्टिंग में it was definitely difficult phase, जब लोगों को मैं जाके बताते कि मुझे गधी का दूध चाहिए ब्यूटी प्रोडक्ट बनाने के लिए, उनको कहीं ना कहीं लगता था काला जादू करेगी, गधी का दूध लेगी उनकी गधैया मर जाएंगी, तो वो थोड़ा डिफ़िकल्ट फेस होता था हमारे लिए। एंड बट साथ ही साथ उनको हमने समझाया कि आपको एक बेनिफिट मिलेगा, आपको एक स्टेबल अपॉर्चुनिटी मिलेगी। जो लोग पहले सात हज़ार से छः हज़ार रुपये पर मंथ कमा रहे थे, अभी मिनिमम उनको फिफ्टीन थाउजेंड मंथ मिल जाता है हमारे साथ जुड़ने के बाद। ऑब्वियसली Organiko कहीं ना कहीं सक्सेसफुल हुआ है Donkey मिल्क को लग्जरी सेगमेंट में स्टैब्लिश करने को। एंड uh, ये थी मेरी जर्नी एंड ये था मेरा प्रोडक्ट।
पूजा, सबसे मैंने मैं दाद देता हूँ आपके कॉन्फिडेंस की, जिस तरह से आपने पिच किया, आपकी पैशन, आपने रिसर्च भी काफ़ी किया है। जैसे आप आई, आपने मेरा अटेंशन ले लिया और अभी भी मैं देख रहा हूँ प्रोडक्ट की स्मेल भी अच्छी है, you know touch भी अच्छा है, तो ये सारा कुछ अच्छा है। अभी थोड़ी बिजनेस की बात करते हैं क्योंकि थोड़ा बहुत ज़्यादा सोशल बेनिफिट पे चला गया शायद टॉपिक। तो बिजनेस में मुझे एक सिंपल बात बताओ, आपने बोला 499 का प्रोडक्ट है, ये लग्जरियस प्रोडक्ट है, ये 499 का ब्रेकअप क्या है, आपकी यूनिट कॉस्टिंग क्या है, ये 499 में आप कमाते कितना है, कहाँ कहाँ क्या क्या जाता है?
बिल्कुल सर, जो कॉस्ट है हमारे प्रोडक्ट का वो नाइन्टी रुपीज़ आता है एंड जो सेलिंग प्राइस है that is four ninety nine. Exclude अगर हम जीएसटी कर दें उसमें से तो फोर ट्वेंटी थ्री समथिंग हम लोग मार्केट से उठाते हैं जो हमें सेल करने के बाद मिलता है। तो इसमें जो मार्जिन की बात करें sixty six percent to seventy five percent margin हमें मिलता है सर।
मैं थोड़ा इसकी दूध की गहराई तक जाना चाहता हूँ,
जी सर,
वो तो गधे के अंदर है, दूध की गधे।
दूध की गहराई के अंदर जाना चाहता हूँ। आप मुझे के, आप एक बार ये सोप की बार है, कितने ग्राम की है?
हंड्रेड ग्राम सर।
हंड्रेड ग्राम्स की। इसमें कितने ग्राम गधे का दूध है?
सर हम लोग फिफ्टीन टू ट्वेंटी ग्राम डालते हैं।
फिफ्टीन टू ट्वेंटी ग्राम, यानी कि पंद्रह परसेंट इसमें गधे का दूध।
जी सर,
गधे का दूध के बेनिफिट आपने हमको सात मिनट तक समझाए।
बिल्कुल सर।
मान लीजिए मैं कन्विंस हो गया, हम सब कन्विंस हैं, तो मैं फेस मास्क क्यों नहीं लगाऊं, मैं क्रीम क्यों नहीं लगाऊं जहां फिफ्टी परसेंट हो, मैं ये पंद्रह परसेंट का साबुन क्यों लगाऊं और उसके पाँच सौ रुपये क्यों दूं?
सर बिल्कुल।
मैं दो हज़ार रुपये दे के आपको जो पतला सा मेरा पाँच ग्राम दस ग्राम फेस मास्क जो क्लियोपेट्रा का हम जिक्र कर रहे हैं, why are you going after a soap and why not a cream और a face?
Sir, soap I launched when I was doing my pilot and the cream and everything. Here's the sample, I can show it. We are planning to.
You are doing cream also?
Yes sir.
क्या स्प्लिट है साबुन, क्रीम और फेस मास्क का आपका सेल्स में?
Uh, sir हम लोग जो क्रीम है और फेस मास्क है वो लॉन्च करने वाले हैं नेक्स्ट मंथ। सोप हम लोगों ने मार्केट में लॉन्च किया था, दो साल हो गया है सोप को। बाकी के प्रोडक्ट्स अभी हम लोग डेवलपमेंट में थे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट हम लोग कर रहे थे, उसमें टाइम लगा है। तो इसके सैम्पल्स मैं यहाँ पे लेके आई हूँ।
क्रीम का क्या रेट है और कितना परसेंट?
सर क्रीम का जो रेट हमारा जाएगा वो थर्टीन हंड्रेड के करीबन जाएगा सर।
और हमारे हॉर्सेस से क्या एक्सपेक्टेशन?
जी, I am raising here one point five C R sir, ten percent equity के लिए।
एक बार डॉक्टर बिंद्रा का ओपिनियन ले लेते हैं कि उनका आपके इस यूनिक प्रोडक्ट पर क्या कहना है और आपकी पिच भी अब वो सुन चुके हैं।
बिल्कुल।
धन्यवाद Pooja, thank you very much. पहले तो मैं दाद दूंगा, क्या एंथ्यूजियाज्म है, ओहो, आपकी पिच में इतना अच्छा लगा देख करके, और मुझे लगता है कहीं ना कहीं आपने इम्पैक्ट क्रिएट कर दिया। जो Donkey है उसका अपना एक सोशल स्टिग्मा, एक टैबू, एक डिफिकल्टी है उस ब्रांड को लाने में, लेकिन उसी में दूसरी तरफ देखें तो वो एक कहानी भी है। अब क्योंकि वो बहुत डिफिकल्ट है तो वो कहानी बन भी सकती है, ब्रांड की स्टोरी भी बन सकती है बहुत बड़ी। सब अच्छा चल रहा था, परंतु जैसे ही मैं आपकी पंद्रह करोड़ की वैल्यूएशन सुना तो थोड़ा सा मेरे को तकलीफ हुई। मुझे लगता है कि इंडस्ट्री स्टेटस ऐसा है कि ये सात सौ पचास मिलियन डॉलर की इंडस्ट्री इस समय यूरो मॉनिटर बताता है, और हेडरूम ऑफ growth इसका थोड़ा लिमिटेड ही रहेगा। कॉम्पिटिटर मैं देख के हैरान हूं कि कामा आयुर्वेदा जिसने बीस साल लगाया और उसका टोटल टॉप लाइन एक सौ दस करोड़ का है, और अगर मैं फॉरेस्ट एसेंशियल को देखता हूं तो वो भी पचास करोड़ का टॉप लाइन नहीं बिल्ड कर पाया पिछले बीस साल में। आप पंद्रह करोड़ की वैल्यूएशन का डिमांड जो कर रहे हैं, मुझे लगता है वो थोड़ा ज़्यादा है। ऐसे ब्रांड्स को हंड्रेड करोड़ चैज्म के अंडर रखा जाता है इस ब्रैकेट में कि ज़्यादा ब्रांड बहुत बड़े नहीं हो पाते हैं, एटलीस्ट रेवेन्यू वाइज बड़े नहीं होते हैं, ब्रांड का रिकॉल होता है। लग्जरी मार्केट अभी थोड़ी क्लटर्ड भी है और अभी तक उतनी ऑर्गेनाइज नहीं हुई है, टर्नओवर लिमिटेड चल रहा है। एजुकेशन का एक चैलेंज आएगा, एजुकेट कैसे करेंगे और एजुकेट करने की कॉस्ट, अगर आप कोई वायरल मार्केटिंग कर सकते हैं, कोई ऐसी मीम मार्केटिंग कर सकते हैं, कुछ ऐसा कर सकते हैं जिसमें आप क्रिएटिव मार्केटिंग कर सकते हैं, जिसमें मैं काफ़ी कंटेंट बनाता भी हूँ, आप अगर उस पर कभी ध्यान दें और उसको स्टडी करें तो आई थिंक वो आपके लिए अच्छा रहेगा। फिलहाल इंडस्ट्री स्टेटस देखते हुए और कामा आयुर्वेदा को देखते हुए, फॉरेस्ट एसेंशियल को देखते हुए, इनकी लिमिटेड growth बीस बीस साल के अंदर मुझे अभी थोड़ा कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा पंद्रह करोड़ की वैल्यूएशन पे। आगे Investors क्या चाहते हैं, हमारे हॉर्सेस क्या चाहते हैं, आपकी पिच कैसी रहती है, यथा इच्छसी तथा कुरु, कृष्ण ये कहते हैं जैसी आपकी इच्छा हो आपको आगे करना चाहिए।
चलिए, thank you so much doctor Bindra. Pooja, कुछ एक्सपर्ट एडवाइस भी आपको मिल गई है।
बिल्कुल मैम।
अब आते हैं हमारे हॉर्सेस की तरफ, क्योंकि उन्होंने समझ लिया आपका ब्रांड। अब पूछ लेते हैं उनसे कि उनका कितना इंटरेस्ट है, हाँ या ना में जवाब। आप चाहते हैं कि सूरज से शुरू करूं?
सूरज।
ठीक है।
सूरज करना चाहता है पर वैल्यूएशन नहीं।
हाँ, but valuations as even Doctor Bindra said is way way high, बहुत ज़्यादा हाई आपका वैल्यूएशन है।
Sir, I am open for the valuation sir, because it's the first time I am doing that. So उसमें uh, तो मैंने सी ए से करवाया था। I will be very honest, so I am I am open for this sir.
It's not just money, आपको और चीज़ें चाहिए। तो is anybody else willing to come with us?
Yeah I will come with, but ये वैल्यूएशन बहुत ही ज़्यादा है।
अगर सूरज और मंदार आते हैं तो we will get you immediately on to our Mumbai Angels platform. तो आप अगर इनके साथ इस राउंड में।
नेक्स्ट राउंड में आप बात कर रही हैं।
You can't take so much equity from the founder in the first round. You'll kill the company.
नहीं, it will kill the company for sure.
You'll kill the company.
I would uh, offer right now and in tandem with uh, Mandar कि between 25 to 50 lakhs mix of cash and uh, services which you get, जहाँ जो आप खर्च करने वाली थी. In the same breath I will say जहाँ आप 50 लाख खर्च करती मार्केटिंग में, यहाँ आपका वही काम 20 लाख में हो जाएगा because of the involvement of us and because of the setup that we already have.
इसके पहले कि आप इनकी चिकनी चुपड़ी बातों से इन्फ्लुएंस हो जाओ और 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 ये जो साबुन आपका है ये आप ही को क्रीम लगा के जा रहे हैं।
क्लियोपैट्रा वाली बातें हमारी।
पीआर पीआर कंपनी पचास हजार रुपए में आपका प्रोडक्ट आ रहा है, लाख रुपए से ऊपर बढ़िया से बढ़िया सोशल मीडिया और एसईओ कंपनी नहीं है।
चूना चूना बोलना चाहते हैं आप।
beauty आप क्यों किसी ब्यूटी पार्लर में रखेंगे और स्टॉक रखेंगे और इन्वेंट्री रखेंगे और रिटर्न्स देखेंगे और कैपिटल इन्वेस्ट करेंगी? डी टू सी मार्केट में रहेंगी, ऑनलाइन रहेंगी, अपना ब्रांड और अपना प्रोडक्ट बनाएंगी। You don't need money in my opinion.
I wanted to know how much equity आप लोग लेंगे।
Yes.
वो तो बता दिया ना।
So basis अगर हमने कहा है कि आपका
पूजा 2.5, let me simplify this, 2.5 crore हमने वैल्यूएशन बना।
Mohit, sorry to inter- interrupt. Are you gonna be investing in this?
If these guys come, I'll do 5 lakhs from my personal check.
तो आप ये साबुन चलो ठीक है,
All right. So uh, story ends there.
Okay.
Suraj.
सो ढाई करोड़ का वैल्यूएशन आपका है। अगर आपने चूज़ किया हाँ मैं टोटल में cash plus services worth 50 lakhs लूँगी, तो ढाई करोड़ का 50 लैक्स इज 20% इक्विटी वो है। अगर आप बोलती है कि नहीं मुझे 25 लाख चाहिए दोनों में लाके, तो यू नीड मोर मनी, ठीक है, then that's 10%. So that's the way it works. And Mohit के 5 लाख और आ चुके हैं जो गोल्ड की तरह है अभी।
Sir, the product has the potential market के अंदर and I'm 100% sure that I can.
Yes,
I am glad you said that.
100% sure,
गधे का दूध ही निकाल नहीं पाएंगे जिंदगी भर तक, वो आप भूल रही हैं। जिंदगी भर ये नहीं निकाल पाएंगे गधे गधे के गधे से दूध।
See Pooja, this is not the end. अगर पोटेंशियल है, अगर आप एक्चुअली सेल्स बेटर करते, we can come back at a much higher valuation, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
Sir, I'm getting 1 CR for 20%, sir.
आज के डे में this is what the offer was, then that's fine,
Thank you,
Then
fine, thank you,
that's absolutely fine.
don't, don't, then don't give off equity for cheap, Pooja.
Yeah, don't.
If
no problem. ये डील है या नहीं है, no problem,
Yes, sir. So, like 10% for 50 lakhs, sir. No less than that.
That will be a little high for us at this point in time.
No problem, sir.
no.
Thank you, Pooja.
Thank you so
thank you,
all the best.
Thank you Pooja.
Thank you.
पहली बार ऐसा शो पर हो रहा है कि हम startup से पूछ रहे हैं कि डील या नो डील। यकीनन हॉर्सेस को प्रोडक्ट बहुत इंटरेस्ट किया है, आ, लेकिन लॉजिस्टिक पैसा बोलता है तो पैसे के बोलने के चक्कर में Investors आ, को फिर से बॉल पूजा के कोर्ट में फेंकना पड़ा और पूजा को यह मंजूर नहीं है कम पे सेटल होना। आ, बहुत खूब पूजा, एनकरेजिंग है आपसे बात करना और आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर है, बहुत अच्छा लगा आपसे बात कर कर और आपका विजन क्लियर है। हमारे हॉर्सेस भी अग्री करेंगे कि पोटेंशियल बहुत है
absolute.
नहीं,
Absolutely.
एंड I think courage भी बहुत है।
competition correct.
Hats off to you, congratulations, you are a winner anyways and we wish you all the luck कि आपका बिजनेस Bada Business बन जाए।
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you. All the best.
आज बस इतना ही, फिर होगी मुलाकात only on Bada Business presents Horses Stable, Jo Jeeta Wahi Sikander.